हर इंसान अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना चाहता है, कुछ पाना चाहता है और वो उसके हिसाब से मेहनत भी करता है। पर क्या हर इंसान सफल हो पाता है? वो मुकाम हासिल कर पाता है जिसे वो पाना चाहता है? नहीं, क्योंकि उसके अंदर वो जिद, वो पागलपन होता ही नहीं जो एक सफल व्यक्ति के अंदर होता है। मैं यह नहीं जानता कि तुम अपनी ज़िंदगी में क्या कर रहे हो और क्या करना चाहते हो, पर मैं ये जानता हूँ कि तुम इस वीडियो को देखने के बाद अपने गोल को पाने के लिए दिन रात एक कर दोगे। मैं आज तुम्हें कुछ ऐसे इंसानों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिन्होंने अपने जिद्दीपन और पागलपन की वजह से इतिहास में अपना नाम हमेशा के लिए दर्ज कर दिया है। ये तय नहीं करता कि तुम प्रेजेंट में क्या हो, बल्कि ये तय करता है कि तुम फ्यूचर में क्या बनना चाहते हो। एक ऐसा इंसान जिसे क्लास में मंदबुद्धि कहकर उसकी सब मजाक उड़ाते थे, पर लोग ये नहीं जानते थे कि एक जिद्दी इंसान है। ये अपने बारे में नहीं बल्कि पूरी दुनिया को बदलने के बारे में सोच रहा है। पर यह कहाँ किसी को पता था कि एक दिन पूरी दुनिया को बदल देगा। मैं बात कर रहा हूँ अल्बर्ट आइंस्टीन की। इन्होंने विज्ञान में अपनी छाप हमेशा के लिए छोड़ दी। जब तक दुनिया रहेगी इनका नाम किताबों से मिटाना नामुमकिन है। एक बंदा जिसके बाप की डेड बॉडी घर में पड़ी हुई है और वो दिल्ली के फिरोजा कोट मैदान में अपने बल्ले से दो हज़ार रन बना रहा है। मैं बात कर रहा हूँ विराट कोहली की। इतिहास में सिर्फ उसे याद किया जाता है जिसने इतिहास में इतिहास रचा हो, और इतिहास भी जिद्दी लोग ही रच सकते हैं। और जब इंसान में जिद्दीपन आ जाता है ना, तो उसे उसकी मंजिल से रोक पाना नामुमकिन होता है। उसके सामने चाहे कैसे भी हालात हों पर वो रुकता नहीं, बल्कि उनके सामने खड़ा हो जाता है एक जिद्दी इंसान बनकर। ये जिद नहीं है तो क्या है। आज इस बंदे का भारत में नहीं बल्कि पूरे विश्व में नाम है, सिर्फ इसके जिद और पागलपन की वजह से। एक ऐसा इंसान जिसने अपने जिद्दीपन की वजह से तीन सौ साठ फीट लंबा और तीस फीट चौड़ा पहाड़ काट दिया। ये तय कर लिया कि इसे काटना है तो काटना है, और मैं जब तक हार नहीं मानूंगा जब तक इसे काट नहीं देता, चाहे इसमें मेरी पूरी ज़िंदगी गुजर जाए। और उसने बीस साल बाद उस पहाड़ को काट दिया और सड़क बना दी उस पहाड़ के बीच में को। कुछ करना या कुछ बनना मुश्किल नहीं होता, बल्कि मुश्किल होता है अपने काम के लिए जिद्दी बनना। एक आम इंसान अपनी ज़िंदगी में तब तक कुछ बड़ा नहीं कर सकता जब तक उसके अंदर वो पागलपन, वो जिद होगी नहीं जो उसे उसका मुकाम हासिल करवा सके। एक ऐसा बंदा जिसने अपने शुरुआत की सत्रह फिल्में फ्लॉप दी और उसने कभी हार नहीं मानी। वो दिन रात मेहनत करता गया और अपने आप को बेहतर बनाता गया। मैं बात कर रहा हूँ अमिताभ बच्चन की, जिन्होंने जंजीर मूवी आने तक हार नहीं मानी, क्योंकि उनके अंदर वो जीत, वो पागलपन था जो उन्हें उनका मुकाम दिला सकता था। हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ टैलेंट जरूर होता है, और जो इंसान जितनी जल्दी अपने अंदर के टैलेंट को पहचानेगा वो उतनी ही जल्दी उस फील्ड का महारथी बनेगा। एक बंदा जिसने बचपन में ये पहचान लिया था कि मेरे अंदर फुटबॉल का टैलेंट है। टैलेंट का मतलब उससे है जिसकी आपको नॉलेज है, जिसमें आपको इंटरेस्ट है। उस बंदे को और चीज़ों से ज़्यादा फुटबॉल खेलना पसंद था, पर वह ये नहीं जानता था कि वो आने वाले टाइम में फुटबॉल का सुपरस्टार बनेगा। उसने और चीज़ों की ओर ध्यान ना देकर फुटबॉल को ही अपना गोल बना लिया। उसकी फुटबॉल की स्किल को देखते हुए मात्र ग्यारह साल की उम्र में ही पुर्तगाल के सबसे बड़े फुटबॉल क्लब ने उसे शामिल कर लिया। शराब पीने की वजह से कुछ टाइम बाद उसके पिता की मौत हो गई। उसके पिता की मौत के तीन साल बाद वो दुनिया का सबसे महंगा बिकने वाला खिलाड़ी बन गया। ये सब उसकी जिद और पागलपन का ही नतीजा है। उसके सामने अनेक मुसीबतें आईं, पर उसने कभी हार नहीं मानी, क्योंकि उसकी जिद थी कुछ बड़ा करने की, कुछ बड़ा बनने की। मैं बात कर रहा हूँ रोनाल्डो की, और आज इस बंदे को पूरी दुनिया जानती है सिर्फ इसकी जिद और पागलपन की वजह से। अगर तुम अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना चाहते हो, कुछ बड़ा बनना चाहते हो, तो तुम्हें जिद्दी बनना होगा। हर मुसीबत का जिद्दी बनकर सामना करना होगा।